सभी भाइयों बहनों को आपके अपने YouTube channel Yct Books के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ ही बगल में बेल आइकन की बटन उसे भी प्रेस कर देंगे, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उन तक पहुंचता रहे। दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, Yct Books पर जो स्पेशल मैकेनिकल इंजीनियरिंग का मॉक टेस्ट चल रहा है, इसमें स्टीम पावर प्लांट और थर्मोडायनेमिक्स ये दो चैप्टर पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो चुके हैं। आप लोग एक बार देंगे ना मॉक टेस्ट और उसके बाद कहेंगे ऐसे ही मॉक टेस्ट मुझे चाहिए था जिससे पूरा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाए और मॉक टेस्ट भी हो जाए। ठीक है, चलिए, और इसमें IC engine part number nine करा चुका हूँ, आज मैं पार्ट नंबर टेन करा रहा हूँ। बहुत ही अच्छा मॉक टेस्ट है। चलिए इस वीडियो का पहला क्वेश्चन देखिए, Which of the following consist of a spark plug. इसमें से जो दिया है ना किसका पार्ट है, एसआई प्लग, स्पार्क प्लग। ठीक है, जो इसमें दिया है ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा। आपके पास दो सेकंड का समय है, जल्दी से बताइए। चलिए आपका समय खत्म हो रहा है। ऑप्शन नंबर इसमें ए सही हो जाएगा, एसआई इंजन का पार्ट है स्पार्क प्लग। ठीक है, अगर सीआई इंजन की बात किया जाता तब सीआई इंजन का पार्ट हो जाता फ्यूल पंप हो जाता, इंजेक्टर हो जाता, ये सब होते हैं एसआई सीआई इंजन के पार्ट है। ठीक है, चलिए आप लोग समझ गए होंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, पहली बार देख लीजिए कितनी बार पूछा है। R P S C A E दो हज़ार सोलह, U G B N L A E दो हज़ार सोलह, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना सभी। चलिए इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा। S I engine consist of spark plug. A spark plug is a device use to produce spark for ignition the charge of petrol engine. इसमें हमसे ये कह रहा है जो एस I engine का के पास जो होता है ना स्पार्क प्लग होता है। ठीक है, वही चीज़ जो मैं इसके पहले आपको बताया। चलिए अभी देख लीजिए, ये spark plug is a device, एक स्पार्क प्लग जो डिवाइस होता है ना वो प्रोड्यूस क्या करता है, स्पार्क फॉर इग्निशन, स्पार्क करता है इग्निशन करने के लिए। क्या इग्निशन करने के लिए? चार्ज ऑफ पेट्रोल, जो चार्ज होती है ना पेट्रोल इंजन पर, उसे इग्निशन करने के लिए स्पार्क प्लग का यूज़ किया जाता है। ठीक है, सीधी सी बात ध्यान देंगे। अब देख लीजिए, it is always screwed into the cylinder head, या हमेशा कहाँ पर रहता है, लगा रहता है, सिलेंडर हेड पर लगा रहता है। It is usually designed to withstand a pressure up to thirty five bar. और ये डिज़ाइन किस लिए, किसके साथ किया जाता है, जहाँ पर थर्टी फाइव बार प्रेशर लग सके और वहाँ operate under the current of ten thousand to thirty thousand volt. तो वहाँ ऑपरेट कितना कर सके, दस हज़ार वोल्ट से और तीस हज़ार वोल्ट तक करंट वहाँ पर प्रोड्यूस हो सके। उस तरीके से इसका स्पार्क प्लग का डिज़ाइन किया जाता है सिलेंडर हेड पर। ठीक है, चलिए और देख लीजिए, spark plug gap is kept on Zero point three metre M M to zero point seven M M, ठीक है। स्पार्क प्लग का गैप याद रखेंगे कितना होता है, zero point three M M से zero point seven M M तक। और स्पार्क प्लग का जो बार होता है वो कितने बार पर होता है, थर्टी फाइव बार के ऊपर होता है। और इसमें करंट कितना होता है, दस हज़ार से दस हज़ार वोल्ट से तीस हज़ार वोल्ट तक होता है, इन दोनों के बीच में होता है, ठीक है। इतना पॉइंट आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे क्योंकि आने वाले कंपटीशन में ये पूछ सकता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए। आप एक क्वेश्चन पढ़े, कितना क्वेश्चन आपको सॉल्व हुआ, ठीक है। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, इसका आप लोग आंसर बताइए जल्दी से। The spark ignition engine आज कन्वर्ट गवर्नड बाय, जो स्पार्क इग्निशन इंजन होता है ना, गवर्नड उसमें लगा होता है, वो क्या करता है, किसके द्वारा लगा होता है, उसका काम क्या होता है, जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, आपके पास दो सेकंड का समय है। चलिए ऑप्शन नंबर इसमें मैं बता रहा हूँ बी सही हो जाएगा, नहीं सी सही हो जाएगा, ठीक है। क्वांटिटेटिव गवर्निंग का काम करता है, ये क्वालिटी गवर्निंग का काम नहीं करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, ठीक है। कितनी मात्रा में उसको फ्यूल को ले जाना है इंजन सिलेंडर में, इसका काम यही होता है क्या, गवर्नर का, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। Spark ignition are governed by, जो स्पार्क इग्निशन होता है ना इंजन में, स्पार्क इग्निशन इंजन में जो गवर्नर लगा होता है ना, उसका द्वारा यही काम होता है, कितनी मात्रा में उसमें स्पार्क को, उस फ्यूल मिक्सचर को ले जाए, जिसको कन, जिसकी जो है उसकी क्वांटिटी जितनी मात्रा में उसको ले जाते हैं ना एयर फ्यूल मिक्सचर को, जिससे वह सिलेंडर जो उसका मतलब स्पीड स्पीड रहता है ना ऊपर मतलब जारी रहे, चाहे कितना भी लोड लगा दिया जाए, ठीक है। इसका काम यही रहता है। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे, ये भी आप लोग खुद ही समझ जाएंगे। The spark ignition engine are governed by the quantitative governing, option number इसमें सी सही था, आप लोग देख लीजिए। चलिए अब देख लीजिए गवर्निंग ऑफ IC इंजन, जो इंटरनल कंबशन इंजन होता है ना, उसमें गवर्निंग का काम क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा देखिए। In order of in order to have a ये high efficiency of IC engine, ये किस आर्डर में होता है, high efficiency of IC engine में होता है। At different load condition its speed must be kept constant constant. और इसका काम क्या होता है, कोई भी लोड लगा दिया जाए, कितना भी लोड लोड लगाया जाए, तो गवर्नर का काम यही होता है, उसका स्पीड जो है जितना चल रहा है ना उसी पे पॉसिबल रखा जाए, कांस्टेंट रखा जाए। The process of providing any arrangement of the kept speed constant of known as governing of SI engine, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इसका आप लोग आंसर बताइए जल्दी से, ठीक है। Consider the following statement is knocking is knock is SI engine can be reduce. जो इसमें से स्टेटमेंट दिया है ना, इसमें से नॉकिंग किसके द्वारा रिड्यूस किया जाता है, आपको बताना है जल्दी से। चलिए मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ के बता रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छा है। UPSC AE 2012 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है, और दो ई एस ई एस ई 2017 में भी पूछा हुआ है। इसको हम दो बहुत ही अच्छे तरीके से देखेंगे। देखिए सुपर चार्जिंग, अगर सुपर चार्जिंग होगा तो उसमें एसआई इंजन में नॉकिंग जो होती है रिड्यूस होगी, ठीक है, बिल्कुल नहीं होगी, उसके द्वारा रिड्यूस नहीं किया जा सकता है अगर सुपर चार्जिंग रखेंगे। ठीक है, उसमें कोई सुपर चार्जिंग नहीं लगता, सीधी सी बात ये समझ चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसमें स्टेटमेंट पहला गलत है। अब देख लीजिए रिटार्डिंग द स्पार्क, हाँ अगर स्पार्क हो रहा है ना उसको अगर हम हटा देंगे, फ्रेश चार्ज लगाएंगे तो उसमें जो है जो नॉकिंग होगी ना वो रिड्यूस हो जाएगी। ऑप्शन नंबर स्टेटमेंट हमारा दूसरा सही लग रहा है। चलिए और स्टेटमेंट तीसरा क्या कह रहा है, using a fuel of log long straight chain structure. अब देख लीजिए अगर फ्यूल के लिए जो लॉन्ग स्ट्रेट चेन करेंगे हम स्ट्रक्चर में तो उसमें नॉकिंग तो होनी ही है, उसमें कोई और दो राय नहीं है। ठीक है, अब स्टेटमेंट तीसरा भी गलत हो जाएगा, उसमें स्मॉल साइज ऑफ इंजन की आवश्यकता होती है, सीधी सी बात समझ जाइए। और देख लीजिए ये हमारा अगला ऑप्शन क्या कह रहा है, अगला statement increasing the engine speed. हाँ, इंजन स्पीड को अगर हम इंक्रीज कर देंगे तो वहाँ पर जो नॉकिंग होगी ना वो रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसमें कौन कौन से सही है, देखिए दूसरा स्टेटमेंट सही है और चौथा स्टेटमेंट। अब ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, दूसरा एंड चौथा। ठीक है, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए अब इसके बारे में हम लोग देखेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से आप लोग सॉल्व करेंगे क्योंकि सभी पॉइंट को हमें याद रखना है। देखिए factor tendency to reduce knocking in S I engine, जो फैक्टर दिया है ना कि जिनके द्वारा एस I engine में नॉकिंग को रिड्यूस किया जाता है। देखिए फैक्टर को आप लोग विशेष कर ध्यान देंगे क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन पूछ लेता एक नंबर में। देख लीजिए self ignition temperature of fuel, जो सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर फ्यूल को अगर हम हाई कर देंगे ना तो उसकी नॉकिंग टेंडेंसी जो है रिड्यूस हो जाएगी, और कंप्रेशन रेशियो अगर हम लो कर देंगे ना तब भी वहाँ पर नॉकिंग टेंडेंसी रिड्यूस हो जाएगी। देखिए अब इन सब पे आपको क्वेश्चन भी मिलेगा क्योंकि कंप्रेशन रेशियो कहाँ पर लो करेंगे तो उस पर क्या होगा, नॉकिंग टेंडेंसी रिड्यूस होगी कि अधिक होगी, इंक्रीज होगी, यही हमसे पूछता जाता है। ठीक है, अब देख लीजिए और भी क्या है, और फैक्टर क्या है, inlet temperature and pressure low. अगर इनलेट टेम्परेचर और प्रेशर जो है ना वहाँ पर लो हो जाए तो भी नॉकिंग टेंडेंसी जो है रिड्यूस हो जाएगी। और सुपर चार्जिंग, इसमें कोई सुपर चार्जिंग नहीं लगाएंगे तो भी नॉकिंग टेंडेंसी जो है रिड्यूस होती रहेगी। और स्पार्क एडवांस, इसमें भी स्पार्क एडवांस भी नहीं लगना चाहिए। ठीक है, स्पार्क एडवांस कहाँ लगता है, जो प्री हीटिंग होती है, प्री इग्निशन होता है ना, वहाँ पर जो स्पार्क एडवांस लगता है। ठीक है, अब देख लीजिए अगला स्टेटमेंट क्या है, फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस। जो फ्लेम ट्रेवल डिस्टेंस होती है ना वो स्मॉल हो जाए तब भी वहाँ पर नॉकिंग टेंडेंसी लो हो जाएगी। सभी आप लोग फैक्टर को ध्यान रखेंगे क्योंकि आने वाले कंपटीशन में ये एक एक फैक्टर भी पूछ सकता है, क्योंकि कंपटीशन टफ होते जा रहा है तो आपको टफ ही क्वेश्चन बनाएगा। ठीक है, कोई कितना भी टफ बना ले, आपको ये ध्यान रखना कि अब की बार हमें SSC JE को क्रैक करना है। ठीक है, चलिए देखिए इंजन साइज स्मॉल कर देंगे तो भी नॉकिंग टेंडेंसी जो है रिड्यूस हो जाएगी, और टर्बुलेंस हाई करेंगे ना तब वहाँ पर नॉकिंग टेंडेंसी जो है रिड्यूस होगी, और इंजन स्पीड को हाई करेंगे तब भी नॉकिंग टेंडेंसी रिड्यूस होती है, और ऑक्टेन रेटिंग ये भी हाई कर देंगे तब भी वहाँ पर नॉकिंग टेंडेंसी रिड्यूस होती है। सभी फैक्ट को याद रखेंगे क्योंकि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है सभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये बहुत अच्छा स्टेटमेंट है, ये आपको एक बार मतलब बहुत अच्छे से आपको याद हो जाएगा। एक बार आप लोग इसे पढ़िए, ठीक है। अभी नॉकिंग के बारे में ही है, उसके पहले मैं आप लोगों को बता दूँ Yct Books पर जो सभी प्रकार की बुक्स अवेलेबल है। यदि आपको किसी भी प्रकार की बुक्स की जरूरत है तो हमारे Yct Books की Official WEBSITE पर जाकर के वहाँ से परचेज कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आपको कोई भी अगर समस्या होती है तो वहाँ से संपर्क कर सकते हैं और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर भी दे दिया जाएगा, और वहाँ से भी आप लोग सभी प्रकार कोई भी अगर समस्या होती है ना सीधे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब देख लीजिए इस स्टेटमेंट आप लोग देख लीजिए एक बार। Knocking and pre heating pre ignition are the two words explaining the same phenomenon. Knocking और प्री इग्निशन जो है ना टू वर्ड्स एक्सप्लेनिंग, ये हमसे ये कह रहा है जो नॉकिंग और टेंडेंसी जो होती है ना, चाहे एस आई इंजन हो या सी आई इंजन हो, तो दोनों में सेम होनी सेम होनी तो सेम होती है, ये तो बात सही है, ठीक है। The statement दूसरा क्या कह रहा है, pre ignition across only in petrol engine. जो प्री इग्निशन होता है अक्रॉस किसके द्वारा होता है, पेट्रोल, केवल पेट्रोल इंजन में होता है, ठीक है। अब ये तो बात दोनों सही है, केवल पेट्रोल इंजन में ही प्री इग्निशन होता है, अक्रॉस करता है। चलिए आज स्टेटमेंट पहला और दूसरा दोनों सही है, लेकिन और पहले के अकॉर्डिंग जो है, अगर हम पहले इसमें कह रहा था कि दोनों पे नॉकिंग और प्री इग्निशन दोनों पे सम, इसका एक्सप्लेनिंग करेंगे तो सेम होगा। ये इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे दूसरा स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट केवल पेट्रोल इंजन की बात कर रहा है यहाँ पर, लेकिन इसलिए स्टेटमेंट पहले के अकॉर्डिंग दूसरा गलत हो जाएगा, ठीक है। यानी आप स्टेटमेंट पहला और दूसरा दोनों सही है, लेकिन पहले के अकॉर्डिंग दूसरा गलत है, ठीक है। चलिए अब देख लीजिए इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, आप लोग जल्दी से बताइए। Both statement first and second statement are individual true and and statement two is correct explaining explanation of statement first. देखिए ऑप्शन नंबर एक गलत हो गया कि नहीं गलत हो गया, ठीक है। अब both statement first and second statement are individual true but statement second is not correct explanation of statement first. देखिए यही बात मैं भी कह रहा था कि वो दोनों स्टेटमेंट जो है सही हैं, लेकिन पहले दूसरे स्टेटमेंट जो है स्टेटमेंट पहले के अकॉर्डिंग गलत है, ठीक है। यही स्टेटमेंट मैं भी कह रहा था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब देख लीजिए इसके बारे में, सभी के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। देखिए ऑप्शन नंबर इसमें बी सही था ना, knocking and pre ignition are the two words explaining the same phenomenon, दोनों के लिए सही है। और knocking across only in diesel engine while pre ignition across only in petrol engine. देखिए नॉकिंग जो अक्रॉस कितना किस पे होता है, डीजल इंजन पर होता है, जबकि प्री इग्निशन के दौरान जो है पेट्रोल इंजन पर भी होता है, ठीक है। और pre ignition is the ignition of air fuel charge period, जो प्री इग्निशन होता है ना एयर फ्यूल चार्ज के पीरियड के दौरान होता है स्पार्क प्लग जहाँ पर फायरिंग करता है, ठीक है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। C I engine as compare to S I engine required. C I engine के सी आई इंजन जो है एस आई इंजन के कंपेयर में क्या आवश्यकता होती है, क्या लगा रहता है, क्या अधिक होता है, क्या नहीं होता है। नो फ्लाईव्हील गलत है, ऑप्शन नंबर इसमें ए तो गलत है। बी देख लीजिए स्मॉल साइज ऑफ फ्लाईव्हील, ये भी गलत है क्योंकि सी आई इंजन की कंपेयर करना है हमें एस आई इंजन से, तो सी आई इंजन की जब हम कंपेयर करेंगे एस आई इंजन से तो इसमें ऑप्शन नंबर इसमें बी गलत हो जाएगा। लेकिन अगर यही बात कहा जाए कि यहाँ पर S I engine as compare to C I engine, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा क्योंकि एस आई इंजन के रिक्वायर में जो हम कंपेयर करेंगे सी आई इंजन में तो उसमें स्मॉल साइज ऑफ फ्लाईव्हील की आवश्यकता होगी। लेकिन अगर सी आई इंजन की जो कंपेयर करेंगे किससे, एस आई इंजन से, तो हमें बिगर फ्लाईव्हील की आवश्यकता होगी, ठीक है, क्योंकि कंप्रेस इग्निशन है, कंप्रेस इग्निशन के लिए भाई आ, मतलब बड़ी फ्लाईव्हील की आवश्यकता होगी, जबकि स्पार्क इग्निशन होता है ना उसमें स्मॉल फ्लाईव्हील की आवश्यकता होती है, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे और ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। C I engine as C I engine compare S I engine require flywheel bigger. C I engine के कंपेयर में S I S I engine के कंपेयर में सी आई इंजन की जो फ्लाईव्हील होती है ना वो बहुत बड़ी होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इसका हम लोग आंसर बताएंगे। Scabbing is usually done to increase, जो स्कैबिंग होती है ना किस क्या इंक्रीज करने पर डन होती है, जल्दी से बताओ आप लोग। इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा। Nagaland P S C C T S C 2017 paper 2 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, आप लोग आंसर बताइए, आपके पास 2 सेकंड का समय है, ठीक है। चलिए आपका टाइम खत्म हो रहा है, ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा। पावर आउटपुट, पावर आउटपुट जो है इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, स्केबिंग के दौरान। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग। Scabbing is a process of pushing exhaust, जो स्केबिंग प्रोसेस होती है ना, एग्जॉस्ट जो पुश करता है गैस को out of the cylinder, cylinder से बाहर करने के लिए, और ड्यूरिंग द फ्रेश चार्ज, और वहाँ पर जो है फ्रेश चार्ज को ड्राफ्ट करता है air, fresh charge draft air को जो है वहाँ पर ड्राफ्ट करता है, या हम कह सकते हैं कि एयर फ्यूल मिक्सचर को, एयर फ्यूल मिक्सचर को वहाँ पर ले जाने के लिए ओपन होता है, ठीक है। Scabbing is usually done by increasing the power power output. Scabbing जो होती है ना यूजुअली कहाँ पर डन होती है, इंक्रीजिंग जो हम करते हैं पावर आउटपुट को, तब वहाँ पर स्केबिंग डन होती है, स्केबिंग वहाँ पर आवश्यक होती है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, आपको कितना अच्छा क्वेश्चन लग रहा होगा, सभी क्वेश्चन बहुत ही सेलेक्टिव लग रहे होंगे ना। चलिए वो सेलेक्टिव हैं भी, क्यों नहीं लगेंगे। The volume of air required to consume 1 litre of fuel by ये 4 स्ट्रोक इंजन इज, जो वॉल्यूम होती है ना एयर की रिक्वायर्ड होती है 1 लीटर फ्यूल में, एक, एक लीटर फ्यूल जो होती है 4 स्ट्रोक के द्वारा कितनी एयर फ्यूल की, एयर की आवश्यकता होती है, ये हमें बताना है, ठीक है। चलिए 1 लीटर फ्यूल में कि एयर वॉल्यूम की हमें बताना है। आज से नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, आपके पास 2 सेकंड का समय है। Nagaland P S C C T S C 2017 paper 2 में क्वेश्चन पूछा हुआ है। चलिए आपका टाइमिंग खत्म हो रहा है, ऑप्शन नंबर इसमें बी सही हो जाएगा। 9 टू 10 मीटर क्यूब की आवश्यकता होती है ये एयर वॉल्यूम की, ठीक है, कि कब 1 लीटर फ्यूल में 4 स्ट्रोक इंजन के लिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा। Volume of 9 to 10 metre cube air is required To consuming one litre of fuel by four stroke engine. Four stroke engine के लिए जो एक लीटर फ्यूल में नौ से दस मीटर क्यूब एयर की आवश्यकता होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, सभी आप लोग देख रहे होंगे, देख लीजिए ये क्वेश्चन और भी अच्छा क्वेश्चन है। The power of weight ratio in two stroke engine as compare to four stroke engine is. हमें पावर वेट रेशियो बताना है टू स्ट्रोक इंजन जो कंपेयर करते हैं फोर स्ट्रोक इंजन के कंपेयर में, ठीक है। देखिए पावर वेट रेशियो है ना, टू स्ट्रोक के अगर हम कंपेयर करेंगे फोर स्ट्रोक से तो वहाँ पर टू स्ट्रोक में अधिक होता है power weight ratio. Option number इसमें ए सही हो जाएगा, ठीक है। जबकि जबकि पावर वेट रेशियो जो होती है ना, ये हमारा फोर स्ट्रोक जो इंजन होती है ना उसमें लेस होता है। अब देख लीजिए थोड़ा सा इसके बारे में देखेंगे आप लोग। The power to weight ratio is double in two stroke engine as compare to a four four stroke engine. तो पावर वेट रेशियो होती है ना डबल हो जाती है टू स्ट्रोक इंजन में, किसके कंपेयर में, फोर स्ट्रोक इंजन के कंपेयर में, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये हमारा बहुत अच्छा question, which one of the following from ये part of the fuel supply system for a diesel engine. ये जो हमारा दिया है ना इसमें फॉल एक हमें इसमें पार्ट इसमें बताना जो फ्यूल सिस्टम का पार्ट, जो हमारा फ्यूल सिस्टम होती है डीजल इंजन की, वो इसमें से कौन सा एक पार्ट है, ठीक है। कौन सा पार्ट है आप लोग बताइए जल्दी से, फ्यूल सिस्टम का पार्ट है कि नहीं, कौन सा? Supply pump, spray nozzle, filter. हाँ ये देख लीजिए फ्यूल सिस्टम का सभी पार्ट है। सप्लाई पंप भी होता है आपको बताया गया, और फिल्टर भी ये भी होता है, ठीक है। ये भी हमारा सप्लाई सिस्टम का पार्ट है। स्प्रे नोजल ये भी सप्लाई सिस्टम का पार्ट है। ये हमारे तीनों सप्लाई सिस्टम के पार्ट है, यानी ऑप्शन नंबर इसमें डी से हो जाएगा, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ये भी नागालैंड पीएससी में आया हुआ है, इसके बारे में देखिए। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही था। All of the above following the following are the part used to from the fuel pump fuel supply system for the diesel engine. Supply pump, filter pump, filter भी होता है, इंजेक्टर नोजल भी होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका आप लोग आंसर बताइए। For S I carburettor, for S I engine carburettor, ठीक है, एस I engine carburettor के लिए फ्लोट इज यूजुअली मेड, जो फ्लोट होती है ना वो किस लिए, किस मटेरियल से बनाई जाती है, हमें ये मटेरियल बताना है। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा। देखिए ब्रॉस सीट्स और नो नोजल नायलॉन, इन दोनों से बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर इसमें डी से हो जाएगा, आइदर ए और बी, ठीक है। चाहे इसका ब्रॉस सीट का यूज़ करेंगे, चाहे या कर सकते हैं नायलॉन का यूज़ करके हम जो इंजन कार्बोरेटर होता है, एसआई इंजन जो फ्लोट लगी होती है ना, उसका मटेरियल यूज होता है बनाने के लिए। चलिए इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा, ये भी नागालैंड पीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। SI engine carburettor the float usually made of brass sheet और नायलॉन, इन दोनों से बनाई जाती है। जो कार एसआई इंजन के कार्बोरेटर की जो फ्लोट लगी होती है ना, इन दोनों मटेरियल से बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन रहा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। The valve timing is controlled by, जो वाल्व टाइमिंग इसमें किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है।
देखिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा भ्रम होगा, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, हमें बहुत अच्छा लगा। नागालैंड पीएससी सीटीएससी 2017 पेपर टू में ये भी पूछा हुआ है, लेकिन बहुत अच्छा मुझे लग रहा है ये क्वेश्चन। आप लोग इसमें मुझे लग रहा है गलत ही बताएंगे। चलिए मैं बता रहा हूँ आपका आंसर नंबर इसमें ए सही हो जाएगा, ठीक है, केवल ए सही होगा। केम शाफ्ट, जो केम शाफ्ट होती है ना, देखिए यहाँ पर एक केम लगे होता है ना, इस तरीके से, जो इस तरीके से लगा होता है। देखिए जब यहाँ पर ये हमारा नो, यहाँ जो हमारा ये आता है ना, इस तरीके से जब ये ऑपरेट करेगा ये ऊपर जाएगा, ठीक, ये ऊपर जाएगा तुरंत यहाँ पर इनलेट वाल्व लगा रहता है, ओपन होगा, और जैसे ही ये इधर जाएगा, ठीक है, इधर मूव करेगा तुरंत ये क्लोज हो जाएगा। मतलब दो वाल्व लगे होते हैं, दोनों वाल्व क्लोज होते रहते हैं। अब देख लीजिए ऑप्शन नंबर इसीलिए ए सही है, ठीक है, आपको समझ में आ गया, आ गया होगा किस लिए सही है। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग, ये देखिए ऑप्शन नंबर ए सही। अब इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा देखेंगे, ठीक है। देखिए in four stroke engine cycle and some two stroke, two stroke engine, देखिए फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन और कुछ जो है टू स्ट्रोक साइकिल इंजन की जो होती है ना, उसमें the valve timing controlled by the camshaft. Valve timing जो कंट्रोल होते हैं किसके द्वारा, केवल केम शाफ्ट के द्वारा कंट्रोल होती है। This can be varied by मॉडिफि-, modifying the camshaft, और ये किसके द्वारा ले जाते हैं, केवल केम शाफ्ट के द्वारा ही, या हम कह सकते हैं कि it can be varied during the engine. ये इसको हम किसके द्वारा और ले जा सकते हैं, केवल इंजन के द्वारा। वेरिएबल वाल्व टाइमिंग, जो वेरिएबल वाल्व टाइमिंग होती है ना, वो लगी होती है वहाँ पर, इसको उसके द्वारा इसको कंट्रोल करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। In a four stroke S I engine the exhaust valve usually open. जो फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन होती है ना, एग्जॉस्ट वाल्व कब ओपन होती है ये हमें बताना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी, नागालैंड पीएससी सीटीएससी 2017 पेपर टू में क्वेश्चन आया हुआ है। चलिए ऑप्शन नंबर इसमें आपका सही है क्या नहीं सही है, दो सेकंड का समय है। चलिए आपका समय खत्म हुआ, ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। At thirty five degree to sixty degree before B D C, जब थर्टी फाइव डिग्री से बी डी सिक्सटी डिग्री जो है पहुंचती है ना बी डी सी, उसके पहले ही, तब वहाँ पर जो एग्जॉस्ट वाल्व होती है ना वो ओपन हो जाती है। फोर स्ट्रोक एसआई इंजन की बात कहा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। In four stroke SI engine the exhaust valve open usually open at thirty five degree to sixty degree before B D C. जो बॉटम डेड सेंटर से थर्टी फाइव से थर्टी फाइव टू सिक्सटी डिग्री पहुँचने से पहले यह जो है ओपन हो जाती है। और क्लोज कब होती है, जब ये fifty degree, fifteen degree after top dead centre, top dead, top dead centre के पहुंचने के बाद पंद्रह डिग्री जब चली जाती है क्रैंकशाफ्ट ना, तब वहाँ पर जो है ये क्लोज हो जाता है, ओपन एग्जॉस्ट वाल्व। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला, अब अगला, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये भी और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
At present the amount of power that can be developed by in the cylinder of petrol engine is fixed by levelity of fuel. हमें इसमें बताना है जो प्रेजेंट होती है amount of power that can be developed the engine cylinder in petrol engine fixed, जहाँ पर डेवलप होती है इंजन सिलेंडर, जहाँ डेवलप होती है ना वहाँ पर पावर जो जिस अमाउंट पे लगा रहता है, जहाँ पर हमें फिक्स्ड रहती है, जहाँ पर लेवल जो फ्यूल की लेवलिटी होती है ना उसको फिक्स कर देते हैं। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसमें बी सही हो जाएगा, ठीक है। प्री इग्निशन के दौरान ये पावर डेवलप होती है इंजन सिलेंडर पर पेट्रोल इंजन के, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। अब चलिए इसमें ऑप्शन नंबर बी लगा दिए। अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। Some modern petrol engine how use cylinder direct petrol injector, किस तरीके से जो है इस मॉडर्न जो मॉडर्न होती है ना, कुछ मॉडर्न में, कुछ मॉडर्न में जो होती है पेट्रोल इंजन के, किस तरीके से डायरेक्ट पेट्रोल इंजेक्टर यूज करते हैं। The pre fix, इसमें कह रहा है the pre mixing was formally done in a carburettor. जो प्री मिक्सिंग होती है ना, प्री मिक्सिंग मतलब मिक्सिंग होने से पहले एयर और फ्यूल को, ये फॉर्मली डन होती है कहाँ पर? कार्बोरेटर के द्वारा। The power developed in the petrol engine is fixed, जो पावर डेवलप होता है पेट्रोल इंजन पे फिक्स्ड होता है due to pre ignition. Pre ignition के दौरान कितना पावर लगेगा। चलिए इसके बारे में देख लीजिए। अगला क्वेश्चन रहा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन हम लोग जल्दी से बताइए। The intensity of detonation will be developed mainly up to amount of, इसमें हमें जो इंटेंसिटी होती है ना, इंटेंसिटी या तो हम कह सकते हैं इंटेंसिटी यहाँ पर प्रेशर थोड़ा देते तो, तो आपको और भी अच्छा लगता है, ठीक है। Intensity of detonation will be depend on mainly upon the amount of, किस पर डिपेंड करती है? Mainly energy content in the end of mixture, इस पर भी डिपेंड करती है। हाँ, एनर्जी कंटेंट पर तो डिपेंड करेगी इंटेंसिटी भाई, इंटेंसिटी प्रेशर जो है डिपेंड करेगी ना। ऑप्शन नंबर इसमें ए तो सही है। अब बी देख लेते हैं, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन, हाँ रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन पर भी डिपेंड करती है, यानी हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, both energy content in the end of mixture and rate of chemical reaction, ठीक है, दोनों पर डिपेंड करती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए इसके बारे में देखिए आप लोग थोड़ा सा, क्योंकि इस ऐसा क्वेश्चन हमें चाहिए भी था। The intensity of detonation will depend mainly upon the amount of energy content in the end. जो मेनली किस पर डिपेंड करती है, जो एनर्जी होती है ना कंटेंट उसमें भरी रहती है और मिक्सचर उसमें रहता है जो एयर फ्यूल मिक्सचर का, और किस पर डिपेंड करती है, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन पर, जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन उस पर भी डिपेंड करती है। जहाँ पर रिलीज होती है it can be form of heat and high intensity pressure. क्या रिलीज होती है, हाई इंटेंसिटी प्रेशर और हीट, हीट वेव जो है रिलीज होती है। बहुत अच्छे क्वेश्चन था। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए।
और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे, ऐसे ही हमारे चैनल पे हम हमारे साथ आप लोग जुड़े रहेंगे। Which one of the following method can not control detonation, इनमें से ऐसा कौन सा मेथड है जिसके द्वारा हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं डिटोनेशन, मतलब एक प्रकार से प्रेशर हम कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसमें जल्दी से बताइए, ऑप्शन नंबर इसमें सी से हो जाएगा, ठीक है। Reducing pressure in the inlet manifold, जब इनलेट मैनिफोल्ड थ्रोटल जो लगी होती है ना उसको हम मैनिफोल्ड कर देंगे तो रिड्यूसिंग प्रेशर जो होता है ना उसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं डेटोनेशन के द्वारा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए आप लोग, क्योंकि ये बहुत अच्छा है। Method which can not be controlled detonation here reducing pressure in the inlet modified by throttling. अगर इनलेट मॉडिफाइड थ्रोटलिंग के द्वारा हम कर देंगे ना तो जो प्रेशर रिड्यूसिंग होती है ना वो कंट्रोल नहीं हो पाएगी। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे, हमारे साथ आप लोग ऐसे लगे रहिए। Which one of the following will not promote knock. अब हमें अभी आप लोग रिड्यूस नोक करते थे ना, अब प्रमोट, इसमें से ऐसा कौन सा एक ऑप्शन है जो नोक को प्रमोट करता है, मतलब बढ़ाता है नोकिंग को। चलिए आप लोग देखिए, low self ignition temperature of fuel, ये देखिए अगर लो सेल्फ इग्निशन और टेम्परेचर ऑफ फ्यूल कर देंगे ना तो ये हमारा सही यहाँ पर जो है नोकिंग रिड्यूस होगी, यहाँ प्रमोट नहीं होगी। ऑप्शन नंबर ए गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर प्रमोट की बात कहा जा रहा है, ठीक है। और लो इंजन स्पीड, अगर लो इंजन स्पीड कर देंगे ना तो भी यहाँ पर नॉकिंग, नॉकिंग जो है प्रमोट हो जाएगी, क्योंकि अगर देखिए नॉकिंग यहाँ पर, नॉकिंग यहाँ पर होगी कुछ भी नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पर नॉकिंग होगी, देखिए यहाँ पर नॉकिंग हो जाएगी, प्रमोट हो जाएगी, सीधी सी बात है। लो इंजन स्पीड अगर हम करेंगे ना तो वहाँ पर देखिए हाई इंजन स्पीड करते थे तो वहाँ पर नॉकिंग रिड्यूस होती थी, अगर लो इंजन स्पीड करेंगे तो सीधी सी बात है नॉकिंग प्रोड्यूस होगी, ठीक है, प्रमोट होगी। और एडवांस इग्निशन टाइमिंग कर देंगे ना तो भी नॉकिंग प्रमोट हो जाएगी। अगर लोअर कंप्रेशन रेशियो कर देंगे ना तो वहाँ पर जो नॉकिंग प्रमोट होती है ना वहाँ पर नॉकिंग प्रमोट नहीं होगी, रिड्यूस हो जाएगी नॉकिंग, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। देखिए ये तीनों ऑप्शन जो थे ए बी सी, ये नॉकिंग रिड्यूस करने के ऑप्शन थे, ठीक है। और ये हमारा जो नॉकिंग जो है इसमें प्रमोट होता, और इन तीनों के द्वारा जो नॉकिंग प्रमोट हो जाता है, लो सेल्फ इग्निशन और टेम्परेचर के द्वारा नॉकिंग प्रमोट हो नहीं प्रमोट, मतलब इसमें नॉकिंग प्रमोट हो जाएगी। और लो इग्निशन स्पीड अगर रख देंगे ना तो देखिए यहाँ पर अगर सीधी सी बात यहाँ पर डी देख लीजिए, लो कंप्रेशन रेशियो करेंगे तो वहाँ पर जो नॉकिंग होगी ना वो रिड्यूस हो जाएगी, नॉकिंग रिड्यूस नहीं होगी, यही हमसे कह रहा था। और इस सभी, ये सभी ऑप्शन जो है नॉकिंग प्रमोट ऑप्शन के हैं, ठीक है।
नॉकिंग रेडियस के ऑप्शन है और इसके जो, चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ज़्यादा इसमें डिस्कस नहीं करना है, इसमें कुछ है भी नहीं। Low compression ratio will not promote knocking in S I engine. Low lower compression ratio पर जो होता है ना, ये यहाँ पर नॉकिंग प्रोड्यूस नहीं होता एस I engine में। और सी आई इंजन में क्या होता है, लो कंप्रेशन रेशियो पर यह नॉकिंग प्रमोट हो जाता है, ठीक है, यही हमसे कह रहा था। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, the two stroke cycle engine है। टू स्ट्रोक साइकिल इंजन के पास क्या होता है, one suction stroke, one suction valve and one exhaust valve operated by one cam. देखिए सबसे सब बड़ी बात तो ये है कि जो टू स्ट्रोक इंजन साइकिल होती है ना, उसमें वाल्व लगे नहीं होते हैं, ना सक्शन वाल्व लगा होता है ना एग्जॉस्ट वाल्व लगा होता है, उसमें लगा होता है पोर्ट, ठीक है, उसमें क्या लगा होता है, पोर्ट लगा होता है। इसको ध्यान में रखेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए और भी ऑप्शन है उसको भी देख लीजिए। ये हमारा और ऑप्शन, ठीक है, one suction valve and one exhaust valve operated by two cam. देखिए यहाँ पर सबसे पहले बार मैं आपको बता दिया वाल्व लगेगा नहीं, ऑप्शन नंबर बी गलत हो जाएगा। Only port converted and uncovered by piston to effect charging and exhausting, option number इसमें सी से हो जाएगा क्योंकि इसमें पोर्ट लगा है, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। Two stroke cycle has only port converted to fan converted convert covered by piston to effect charging and exhausting, ठीक है। और वही चीज़ जो मैं इसके पहले बताया। चलिए अब इसके बाद अगला चैप्टर आ गया अगला, लेकिन इसी चैप्टर का है, ठीक है, इसलिए हम इसको देखेंगे। वन के जी of carbon produce following percentage of carbon dioxide in fuel gases. जो एक के जी ऑफ कार्बन कार्बन होती है ना, वो कितना percentage of carbon dioxide gas को जो है निकालती है। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, चलिए इसको हम सॉल्व कर लेंगे तभी आपको बताएंगे। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड की बात किया जा रहा है, यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बनता है। कार्बन के एक मोल होते हैं और ऑक्सीजन के दो मोल होते हैं, ठीक है। एक मोल ऑक्सीजन के और एक मोल कार्बन से मिलकर के कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। अब दोनों चीज़ समझ में आया, एक मोल कार्बन के हो गए, एक मोल ऑक्सीजन के हो गए, इन दोनों मिलकर के हमारा एक मोल एक mole by volume of carbon dioxide निकलते हैं, ठीक है। ये तो हमको पता ही था। लेकिन कार्बन के जो है इसका मास कितना होता है, ट्वेल्व के जी होता है, क्योंकि भाई इसका जो है एटॉमिक नंबर होता है सिक्स, और सिक्स का अगर हम एटॉमिक मास निकालेंगे ट्वेल्व हो जाएगा। और इसी प्रकार से हम ऑक्सीजन का एटॉमिक मास निकालेंगे तो थर्टी टू के जी हो जाएगा। अब हम इन दोनों को जब हम कैलकुलेट करेंगे ना तो फोर्टी फोर के जी आएगा, forty four K G carbon dioxide निकलेगी, ठीक है। अब इसको हमें एक के जी आप कार्बन डाइऑक्साइड निकाल ली है ना, इसको हम जब डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, एक के जी यहाँ पर निकल जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा जो भी होगा इसको हम ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे, क्या निकलेगा एक के जी आप कार्बन, क्योंकि हमें एक के जी कार्बन दिया था ना, चलिए एक के जी कार्बन लाएंगे, ट्वेल्व डिवाइड कर देंगे, कितना हो जाएगा, एक देख लिए एक K G plus eight upon three K G, और इसको जो हम कैलकुलेट करेंगे यहाँ हो जाएगा हमारा ट्वेल्व लाएंगे तो हम इसका जो काटेंगे ना अलेवन अपान थ्री आएगा, के जी आएगा, ठीक है। अब देख लीजिए अलेवन अपान थ्री को हम इसको जो हम डिवाइड करेंगे ना तो थ्री थ्री चार नाइन्टी मतलब थर्टी, थर्टी प्लस आएगा, ठीक है, थर्टी आएगा। तो अकॉर्डिंग इसमें से ऑप्शन नंबर कौन सा मिल रहा है, ऑप्शन नंबर इसमें डी सबसे अधिक मिल रहा है, यानी नाइन्टी परसेंटेज, ठीक है, हम नाइन्टी परसेंटेज को लगा देंगे, ठीक है, ये हम मान लेते हैं नाइन्टी परसेंटेज ही होगा। It means that one K G of carbon required eight upon three of oxygen for it complete combustion and produce of eleven eleven upon three K G of carbon dioxide gases, ठीक है, यही हमें प्रोड्यूस करता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखिए, lean air mixture is required for, जो लीन एयर मिक्सचर होता है ना कहाँ पर रिक्वायर्ड होता है। चलिए आपको इसके पहले भी एक बार इस चैप्टर के इसके बारे में बता दिया गया है लीन एयर फ्यूल मिक्सचर का बारे में। चलिए ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। क्रशिंग होती है ना, यहाँ पर लीन एयर फ्यूल मिक्सचर का यूज़ करते हैं, ठीक है। और सभी के बारे में देखेंगे, सबसे पहले इसके बारे में देख लीजिए, ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, आप लोग देख रहे होंगे। चलिए इसके बारे में देख लीजिए, जो नक हमारा आइडलिंग होती है ना, आइडलिंग एयर फ्यूल मिक्सचर, वहाँ पर जो कितना रिक्वायर्ड होता है एयर फ्यूल मिक्सचर का, ट्वेल्व रेशियो से ट्वेल्व से ट्वेल्व पॉइंट फाइव रेशियो तक एयर फ्यूल मिक्सचर। और क्रशिंग या नॉर्मल होती है ना तो वहाँ पर सिक्सटीन से sixteen point four air fuel ratio का मिक्सचर लगता है। और मैक्सिमम पावर रेंज जब लगती है ना तो वहाँ पर लगता है ट्वेल्व से थर्टीन रेशियो तक, ठीक है। और स्टार्टिंग जब होती है ना थ्री टू फाइव रेशियो तक एयर फ्यूल मिक्सचर का वहाँ पर यूज होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, सभी आप लोग याद रखेंगे कहाँ पर स्टार्टिंग के कितना एयर फ्यूल मिक्सचर लगता है, थ्री टू फाइव, और मैक्सिमम पावर रेंज के लिए twelve ratio, twelve to thirteen ratio के लिए ट्वेल्व टू थर्टीन लगता है। और क्रशिंग या नॉर्मल रहता है तब वहाँ पर sixteen to sixteen point four air fuel mixture लगता है। और आइडलिंग रहता है ना तब वहाँ पर ट्वेल्व से ट्वेल्व पॉइंट फाइव रेशियो तक लगता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, the chemical correct air fuel ratio by weight of methanol is. तो केमिकल है ना, इसमें से कौन सा करेक्ट है एयर फ्यूल रेशियो जो वेट मेथनॉल की है। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा, ठीक है। सिक्स पॉइंट फाइव रेशियो से वन रेशियो में एयर फ्यूल मिक्सचर का लगता है इसमें मेथेनॉल का बात, मेथेनॉल की बात कह दिया था, इसीलिए यहाँ मेथेनॉल के लिए एयर फ्यूल मिक्सचर कितना होगा, six point five ratio, five ratio से वन। चलिए ऑप्शन नंबर इसमें सी सही हो जाएगा। देखिए the chemical correct air fuel ratio by weight for methanol is six point five ratio to one, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, The range of air fuel mixture air fuel ratio for S I engine is, जो रेंज होता है ना एयर फ्यूल रेशियो का एस I engine में कितना लगता है, जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर इसमें ए सही हो जाएगा, nine to eighteen air fuel ratio का मिक्सचर लगता है, इसको भी ध्यान रखेंगे, जबकि कहीं कहीं भी दिया रहता है टेन टू फिफ्टीन रेशियो रखता है, ठीक है, यहाँ पर इस बात को भी ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर इसमें ए सही हो जाएगा। चलिए इसके बारे में देख लीजिए थोड़ा सा। The range of air fuel ratio for S I engine nine to eight nine to eighteen, the range of air fuel ratio in C I engine eighteen ratio one to seventeen ratio one, इतना लगता है हमारा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। सी आई और एस I engine का एयर फ्यूल रेशियो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एक नंबर में सीधे पूछ लेता है। चलिए अगला क्वेश्चन आपको एक बार मैं दे रहा हूँ, इसे आप लोग इसे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो जाएगा। Reference fuel for C ten rating are, इसमें हमें बताना है कौन सा रेफरेंस है, कितने रेफरेंस में होगा, किस मतलब सी टेन नंबर का रेटिंग हमें बताना है। सीधी सी बात आपको बताना है किस पर डिपेंड करता है। चलिए आज के लिए इतना ही। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, Yct Books पर जो है सभी प्रकार की बुक्स अवेलेबल है। यदि आपको किसी भी प्रकार की बुक्स की ज़रूरत है तो हमारे Yct Books के Official WEBSITE पर जा करके वहाँ से परचेज कर सकते हैं, नहीं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आप लोग सीधे से बात कर सकते हैं। और, और हमारे जो है टेली वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर भी दे दिए जाते हैं, वहाँ से आपको यदि कोई भी समस्या होती है सीधे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए और दोस्तों एक लाइक भी कर दिया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। चलिए आज के लिए इतना ही कहूँगा, नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ, नए क्वेश्चन और भी लाएंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन जिससे कंपटीशन में आपको आसानी मिले। चलिए अब मुझे इजाज़त दीजिए।